वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is a part of study for civil services. दोस्तों, इस बार भारत में एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का आयोजन हुआ था, यानी कि जो क्रिकेट का वर्ल्ड कप है वो भारत में खेला गया था। वनडे, अ, जो क्रिकेट कहते हैं एक दिवसीय क्रिकेट होता है, इसका थर्टीन्थ नंबर का एडिशन 2023 में हुआ और इसका आयोजन हुआ भारत में, यानी कि आयोजन करता देश जो था वो भारत था, इसलिए लगातार चर्चा में रहा है। आप सबने मैच देखा भी होगा और ये मैच बहुत खास रहा है क्योंकि इस बार पहली बार ऐसा था कि भारत ने अकेले इसका आयोजन किया और जितने भी इस मैच के आयोजन स्थल थे वो सभी भारत में रहे। तो वर्ष 2023 में पहली बार सारे मैच भारत में खेले गए, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में इससे रिलेटेड फैक्ट पूछे जाएँगे, इसलिए इस छोटी सी वीडियो में हम इंडिविजुअली सिर्फ इस टॉपिक को कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात कि इसका आयोजन कब से कब तक किया गया, तो बिल्कुल एक एक पॉइंट याद रखना है, कोई भी पॉइंट एग्जाम में पूछा जा सकता है, सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आयोजन की तिथि थी 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 तक इसका आयोजन हुआ। आयोजन स्थल भारत था, सारे मैच भारत में हुए। अब इससे पहले अगर इतिहास में जाएं तो कब कब भारत ने इसका आयोजन किया है, लेकिन तब अकेले नहीं किया, भारत के साथ और भी जैसे कि मैचेस खेले जाते हैं तो कुछ मैचेस के स्थान भारत में रहे, भारत के स्टेडियम में खेले गए, कुछ अदर जैसे कि पाकिस्तान में खेले गए या फिर कहीं अलग अलग दूसरी कंट्री में खेले गए। तो इस प्रकार से इसके पहले हमने 1987 में इसका आयोजन किया, 1996 में कुछ मैच भारत में खेले गए थे, 2011 में आंशिक रूप से विश्व कप भारत में खेला गया था। ठीक है, तो तीन आपको वर्ष याद रखने हैं कि कब कब भारत में ये वनडे एग्जाम जो वनडे, अ, क्रिकेट होता है, विश्व कप वर्ल्ड कप याद रखें, वर्ल्ड कप क्रिकेट का कब कब खेला गया, तो 1987, तो एक, अ, सतासी, छियानवे और 2011 और इसके बाद 2023। ऐसे आपको चार ये डेट याद रख लेनी है, 87, 96, 2011 और दो, अ, 23, 2023। इसको जरूर याद रखें। ठीक है, हो सकता है ये पूछ लें ऑप्शन आपको, वो तीन चार जो एलिमिनेट करने वाले होते हैं उसमें पूछा जा सकता है। इसके बाद फाइनल मैच किस स्टेडियम में खेला गया, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, पीसीएस वाले ऐसे प्रश्न बहुत पूछते हैं। तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद, जो कि गुजरात के अहमदाबाद शहर में है, यहाँ पर खेला गया। कब खेला गया? 19 नवंबर 2023 को खेला गया, यही वो ऐतिहासिक दिन था और इसमें कुल 10 टीमों ने हिस्सा लिया था, कुल 48 मैच आयोजित किए गए थे। विजेता कंट्री आप सब जानते हैं कि सब, अ, यहाँ पर भारत और ऑस्ट्रेलिया के बे-, बीच में मैच हुआ था और जिसमें ऑस्ट्रेलिया विजयी हुआ था और ये ऑस्ट्रेलिया का छठवां खिताब था। छठी बार ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीत लिया, सबसे ज़्यादा बार ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता है, तो ऑस्ट्रेलिया वो कंट्री बन गई जिसने सर्वाधिक बार वर्ल्ड कप जीता। कब कब जीता ऑस्ट्रेलिया ने? 1987 में, 1999 में, 2003 में, 2007 में, 2015 में और 2023 में।
2023 विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान कौन थे? अब इनके कप्तान का नाम भी पूछा जाएगा तो इसको याद रखना है। पैट कमिंस पैट कमिंस यहाँ के कप्तान थे। उपविजेता कंट्री कौन सी रही? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में मैच हुआ था, जब ऑस्ट्रेलिया विजयी हो गया तो विजेता कौन रहेगा? भारत रहेगा। भारत ने दो बार विश्व कप भी जीता है। कब कब जीता आपको अच्छे से याद होगा, उन्नीस सौ तिरासी में और 2011 में, ठीक है। और 2023 में हम जीतते जीतते रह गए, तो 2023 विश्व कप में भारत के कप्तान का नाम जरूर याद रखें, रोहित शर्मा थे 2023 के लिए। सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए? तो इस पूरे मैच में सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली के द्वारा बनाए गए, भारत के खिलाड़ी हैं। 11 मैचों में सात सौ पैंसठ रन इन्होंने बनाए और तीन शतक और छः अर्धशतक भी लगाए, और यहाँ पर इन्होंने दो रिकॉर्ड भी तोड़े सचिन तेंदुलकर के। अब आगे कौन से रिकॉर्ड है इनको आगे पढ़ेंगे। सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिए? मोहम्मद शमी ने लिए, तो ये भारत के ही हैं। सात मैचों में चौबीस विकेट इन्होंने लिए। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट या फिर गोल्डन बैट ये किसको मिला? तो ये विराट कोहली को ही मिला है, भारत के ही है। फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच कौन चुने गए? ट्रेविस हेड, ट्रेविस हेड चुने गए, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए? ये क्विंटन डी कॉक बन गए, दक्षिण अफ्रीका के हैं। कुल चार शतक इन्होंने लगाए और भारतीय खिलाड़ी विराट कोहली ने कुल तीन शतक लगाए, ठीक है। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैक्सवेल ने नीदरलैंड के खिलाफ मैच में 40 गेंदों में शतक बनाकर एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड बनाया। 40 गेंदों में इन्होंने शतक बना लिया और सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड यहाँ पर इनके द्वारा बनाया गया। न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में भारत के विराट कोहली ने शतक लगाकर एक ही दिवसीय मैचों में 50 शतकों का रिकॉर्ड बनाया, जो कि इसके पहले ये रिकॉर्ड था सचिन तेंदुलकर के नाम। 49 शतक ये बना चुके थे, अब यहाँ पर 50 शतक इनके पूरे हो गए विराट कोहली के, तो ये रिकॉर्ड किसके नाम चला गया? विराट कोहली के नाम चला गया, पहले सचिन तेंदुलकर के नाम था। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरूर याद रखें। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है, इस टूर्नामेंट में श्रीलंका के एंजेलो मैथ्यूज टाइम आउट होने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज बने और उन्हें बांग्लादेश के खिलाफ मैच में टाइम आउट करार दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, चूँकि नया भी है, विश्व के पहले बल्लेबाज बन गए जिनको टाइम आउट किया गया था। नाम क्या है? एंजेलो मैथ्यूज। कहाँ के हैं? श्रीलंका के हैं, याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैक्सवेल का नाम याद रखें, ये अफगानिस्तान के खिलाफ विश्व कप इतिहास में सबसे बड़ा व्यक्तिगत स्कोर बनाने वाले तीसरे बल्लेबाज बने हैं और इनका स्कोर क्या रहा? 201 रहा। विश्व कप में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड 2015 में मार्टिन गुप्टिल का था, जो कि दो सौ सैंतीस रन इन्होंने बनाए थे। विश्व कप में ग्लेन मैक्सवेल दोहरा शतक जमाने वाले भी तीसरे बल्लेबाज बन गए। इसके बाद विराट कोहली का एक और रिकॉर्ड याद रखें, विराट कोहली ने 11 मैचों में सात सौ पैंसठ रन के साथ एक संस्करण में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया, जो कि सचिन तेंदुलकर के नाम था, छह सौ तिहत्तर रनों का रिकॉर्ड। तो यहाँ पर एक ही सीरीज़ में इन्होंने, एक ही वर्ल्ड कप में इन्होंने दो रिकॉर्ड तोड़ दिए सचिन तेंदुलकर के।
एक ही दिवसीय विश्व कप में भारत के रोहित शर्मा ने पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाए, तो सबसे ज़्यादा सिक्सर लगाने का रिकॉर्ड इनके पास चला गया। सब पूरे टूर्नामेंट में, मतलब इस वाले टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा छक्के किसने लगाए? रोहित शर्मा ने लगाए। भारत की टीम के कप्तान भी थे, इकतीस छक्के इनके द्वारा लगाए गए। भारतीय बल्लेबाज रोहित शर्मा ने अफगानिस्तान के खिलाफ एक दिवसीय विश्व कप 2023 के मुकाबले में शतक बनाकर सबसे अधिक शतक कुल सात इसका रिकॉर्ड भी बनाया। और ये रिकॉर्ड किसके नाम था? सचिन तेंदुलकर के नाम था, छह शतक लगाने का रिकॉर्ड। तो एक मैच में यहीं पर इसी वर्ल्ड कप में 2023 वाले वर्ल्ड कप में सचिन तेंदुलकर के तीन रिकॉर्ड टूटे हैं, दो विराट कोहली ने तोड़े और एक रोहित शर्मा ने तोड़ा। तो इसको जरूर याद रखें, एग्जाम में ये फैक्ट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वर्ल्ड कप से रिलेटेड ये कंप्लीट कर लिए हैं, इनको कवर किया है। आई होप जानकारी अच्छी लगी होगी आपको। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर दे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मोर अपडेट के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा study For Civil Services के किसी भी पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ तीन तीन नंबर दिए गए हैं, किसी पर भी कॉल करेंगे तो सारी जानकारी मिल जाएगी। Thank you for watching this video, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.